Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आप सभी का मेरे चैनल पे स्वागत है। तो आज मैं आपको घर पे ब्लीच कैसे करते हैं वो बताऊंगी आज के वीडियो में। तो प्लीज़ वीडियो पूरा देखिएगा और वीडियो पसंद आ जाए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो मैं यहाँ पर यूज कर रही हूँ VLCC का इंस्टेंट ग्लो गोल्ड ब्लीच, जो इसको मैंने ऑनलाइन परचेस किया है। आप चाहे तो मार्केट में भी से परचेस कर सकते हैं। तो इसको मैंने पर्पल डॉट कॉम से ख़रीदी हूँ। पर्पल डॉट कॉम से मैंने बहुत सारी चीज़ मंगाई हूँ और मैं हमेशा ब्यूटी के प्रोडक्ट पर्पल डॉट कॉम से ही मंगाती हूँ। तो ये मुझे सिक्सटी फाइव रुपीज़ इसमें लिखा हुआ है और मुझे ये कितने का पड़ा है मुझे देखना पड़ेगा, मुझे अभी याद नहीं है। तो इसमें देखिए क्या-क्या चीज़ है। तो इसमें मुझे दो पॉच मिल रहे हैं, एक प्रे ब्लीच है और एक पोस्ट ब्लीच है। और इसके अंदर हमें मिल जाते हैं ब्लीच क्रीम और पाउडर एक्टिवेटर। इसमें बहुत सारे चीज़ रहते हैं। तो देखिए इसमें क्या-क्या है। और ये है ब्लीच, और इसमें दिया है एक पेपर जिसमें आपको बताया जाता है कि इसे कैसे यूज करना चाहिए। तो मैंने इसको पहले से पढ़ लिया है। और इसमें एक चम्मच रहती है छोटी सी, तो वो चम्मच मेरा मिल नहीं रहा था। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, पहले मैं ब्लीच को निकाल लूँगी और इसको अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी। तो देखिए ये गोल्डन कलर का है, मतलब हल्का सा येलो कलर का है। तो मेरा ना चम्मच मिल नहीं रहा था, तो मैं माचिस के टुंगने से निकाल रही थी। और इतने सारे ब्लीच में तीन बार आराम से हो जाएगा, लेकिन मैं अपने चेहरे के अलावा गर्दन और गले पे भी यूज करूँगी, तो दो बार आराम से होगा। तो चलिए इसमें अब मिलाती हूँ मैं एक्टिवेटर पाउडर। तो मैं इसमें दम दो से तीन चुटकी बस मिलाऊंगी, ज़्यादा नहीं मिलाना चाहिए, बस इतना ही बहुत है इसके लिए। और ज़्यादा मिलाने से आपके चेहरे पे लाल लाल धब्बे हो जाएंगे और जलन भी बहुत होगा। तो मैं इसको अब अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ जब तक कि ये पाउडर अच्छे से मिक्स ना हो जाए। तो मैं इसको एक से डेढ़ मिनट तक इसको ऐसे ही मिक्स करते रहूँगी, तो ब्लीच करते रहती हूँ। वैसे मैं फेशियल भी करती हूँ, तो फेशियल मैं ज़्यादातर पार्लर में करती हूँ। तो चलिए मेरा वो अच्छे से मिक्स हो गया है। तो अब मैं अपने चेहरे पे लगाऊंगी प्री ब्लीच, और इसको मैं थोड़ा सा ले ली हूँ अपने हाथों पे और मैं अपने फेस को फेस वॉश कर ली हूँ अच्छे से। फेस वॉश से मुंह को अच्छे से धो ली हूँ और टॉवल से पोंछ ली हूँ। और मैं बालों को कवर करने वाली जो हेयर बैंड आती है वो मेरी मिल नहीं रही थी, मैं तो मैं बालों को अच्छे से बांध ली हूँ और मेरे बाल बिल्कुल भी नहीं आएंगे चेहरे पे। और मैं प्रे ब्लीच को अच्छे से बालों पे मिक्स कर लूँगी और इसको पूरा अपने चेहरे में सुखा लूँगी। तो बीच में मेरा बेटा भी आ गया था, तो उसको इग्नोर करिएगा, बहुत बदमाशी करता है। उसको अभी मैं मोबाइल में वीडियो बना रही हूँ तो इसीलिए वो मेरे पास आ गया है। वो भी घर पे अकेला रहता है तो उसे मन नहीं लगता, वो मेरे आसपास ही घूमता रहता है। तो मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी, एकदम हाथों से, हाथों की स्पीड थोड़ा तेज़ रख के इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मैं इसके बाद फेशियल वाला भी वीडियो ज़रूर बनाऊँगी, तो आप उसको भी ज़रूर देखिएगा। मैं ब्लीच करने के बाद फेशियल करूँगी तो वो वीडियो आप ज़रूर देखिएगा, मेरे चैनल पे अपलोड हो जाएगी। तो मेरा अच्छे से मिक्स हो गया है, मैंने उसको अच्छे से मिक्स कर ली हूँ, चेहरे बिल्कुल सूख गया है। तो अब मैं ब्लीच लगाना स्टार्ट करती हूँ। तो बालों को और आँखों को बचाते हुए हम ब्लीच को पूरे फेस पे कवर करेंगे। तो मैं इसके लिए ब्रश का यूज कर रही हूँ, आप चाहे तो हाथ से भी लगा सकते हैं। तो मैंने ब्रश रखा है इसके लिए, तो मैं ब्रश ही यूज करती हूँ। तो आँख पे बिल्कुल नहीं लगाएंगे और पंद्रह मिनट तक इसको लगाए रखेंगे। तो ये देखिए मेरा ब्लीच अच्छे से सूख गया है। तो अब मैं पानी से थोड़ा सा पानी लेकर अच्छे से मसाज करूँगी, क्योंकि मैं कभी-कभी पार्लर में ब्लीच कराती हूँ तो वो ऐसे ही करते हैं, तो मैं घर पे भी ऐसे ही कर रही हूँ। और घर पे ब्लीच और फेशियल करना बहुत ही आसान है, पर थोड़ा सा पार्लर में अच्छा लगता है और थोड़ा सा शरीर को रेस्ट करने को मिलता है, इसलिए लोग पार्लर में कराते हैं और मैं भी ज़्यादातर पार्लर में करती हूँ। लेकिन इस बार सोची चलो घर पे ही कर लेते हैं। तो अच्छे से पानी लगाकर मैं सारे जगह जहाँ जहाँ मैंने ब्लीच लगाया है वहाँ अच्छे से मसाज कर लूँगी पाँच मिनट तक। और फिर इसको कॉटन कपड़े से अच्छे से फेस फेस को पोंछ लूँगी। तो चलिए इसको अब पोंछते हैं। और मैं जल्द ज़्यादातर मुँह ही धो लेती हूँ, क्योंकि ना ये जो ब्लीच है ना बहुत चिपचिपा होता है, पोंछने के बाद अच्छे से पोंछाती नहीं है, तो मैं फेस को धो लेती हूँ। तो चलिए मैं अब फेस को धोकर आती हूँ।
तो मैंने फेस को पूरा अच्छे से धो ली हूँ। आप चाहे तो टिश्यू से भी पोंछ सकते हैं, पर मैंने बहुत ज़्यादा लगाया था तो मैं हमेशा धो ही लेती हूँ। और मैंने हमेशा ठंडा पानी, मैं हमेशा ठंडा पानी से ही धोती हूँ। पूरे मैंने फेस को अच्छे से धो ली हूँ ठंडे पानी से। अब उसके बाद हम लगाएँगे ये पोस्ट ब्लीच लगाएँगे। अब इसके बाद हम तो मैं पहले नहा लेती हूँ, क्योंकि मैं हमेशा नहाने से पहले ही ब्लीच करती हूँ। आप देख सकते हैं कपड़े सारे गंदे हो गए हैं मेरे। तो मैं नहा के आती हूँ, उसके बाद मैं लगाऊँगी ये। आप तुरंत लगा सकते हैं। इसको लगाने के बाद पंद्रह मिनट मतलब पंद्रह मिनट आधा घंटा के बाद फेस को अच्छे तरीके से धो लीजिएगा। पर मैं नहा के आती हूँ, फिर उसके बाद इसको लगा लूँगी, फिर उसके बाद मैं फेस को अच्छे से धो लूँगी। तो मिलती हूँ मैं थोड़ी सी देर में। तो मैं नहाकर आ गई हूँ और मैंने कुछ भी नहीं लगाया है। तो चलिए अब हम लगाएँगे ये पोस्ट ब्लीच लगाएँगे। तो मैं इसको फोड़ ले, काट लेती हूँ। तो ये बिल्कुल पानी की कलर का है, ट्रांसपेरेंट कलर है। तो इसको मैं अपने फेस पे अप्लाई कर लूँगी। मैं जहाँ जहाँ ब्लीच को अप्लाई की हूँ।
आप मेरे चेहरे का रंग देखकर लग ही रहा होगा कि ब्लीच अपना काम कर दिया है। मैं हमेशा ब्लीच लगाती हूँ ना तो मेरे चेहरे पे एक अलग सी लाइट आ जाती है और फेशियल से भी अच्छा लुक ब्लीच देता है। ऐसा मेरे हस्बैंड भी बोलते हैं। तो आप भी मेरे चेहरे को देख लो कितना अच्छा सा लुक आया है। तो आप भी ज़रूर घर पे ट्राई करिएगा। आप ज़रूरी नहीं कि मैंने जो ब्लीच यूज किया है आप वही ब्लीच यूज करें, आप कोई सा भी ब्लीच यूज कर सकते हैं जो आप हमेशा करते हैं। तो अब मैं इसको लगाने के बाद पंद्रह मिनट के बाद धो लूँगी। तो मिलते हैं अब एक नई वीडियो के साथ। वीडियो पसंद आ जाए तो प्लीज़ वीडियो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। बहुत मेहनत करते हैं वीडियो बनाने में, तो ऐसे ही वीडियो आपको मिलती रहेगी। प्लीज़ आप मुझे सपोर्ट करते रहिएगा। तो मैंने गर्दन पे भी ब्लीच लगाया था, तो मैं गर्दन पे भी लगा लेती हूँ। और गर्दन और गले भी मतलब दिखाई देते हैं, तो जब चेहरे को ब्लीच करते हैं तो उसे भी करना चाहिए, कान को भी करना चाहिए, क्योंकि फिर चेहरा अलग दिखेगा, गर्दन अलग दिखेंगे। तो इसलिए हमेशा आप ब्लीच करें तो
पूरा करें, तभी अच्छा लुक आएगा। इसको अच्छे से अप्लाई कर ली हूँ। अब मैं इसको पंद्रह मिनट के बाद फेस को वॉश कर लूँगी ठंडे पानी से। तो I hope आज का वीडियो आपको पसंद आया हो। पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं आगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।
बाय बाय।